हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Samrat academy में। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि मैं d.el.ed और बीटीसी के मैथ बताता हूं और ये मेरा पार्ट पंद्रहवा है। अगर पार्ट एक से लेके पार्ट चौदह तक अगर हमारी वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाकर वहां से उन वीडियो देख लीजिए। और दोस्तों एक बात बता देना चाहता हूं आपको कि पार्ट वन से लेके पार्ट फोर्टीन तक, पार्ट एक से लेकर पार्ट चौदह तक जो भी मैं वीडियो बताया हूँ उसमें आपके d.el.ed और बीटीसी के मैथ, वो भी राजन सीरीज से, राजन सीरीज के जितने भी मैथ हैं किसके, बहुविकल्पी के, बहुविकल्पी के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन आपका 68 क्वेश्चन है आपका बहुविकल्पी में। वो 68 क्वेश्चन पार्ट वन से लेकर पार्ट चौदह में मैंने सारा एक एक क्वेश्चन को मैंने सॉल्व किया है। आप वहां से उन पार्ट वन से लेकर पार्ट चौदह तक उन वीडियो को देख लीजिए बहुविकल्पियों को। और दोस्तों आज जो मैं पार्ट पंद्रह बताने वाला हूं वो मैथ का ही है, लेकिन इसमें मैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न का चर्चा करूंगा। आज से मैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न डिस्कस करने वाला हूं दोस्तों। तो लघु अब बहुविकल्पीय क्वेश्चन उसको मैं सब समाप्त कर दिया हूं, तो जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से उन वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन की ओर से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न कैसे आते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय का। अति लघु उत्तरीय का प्रश्न में दोस्तों इसमें यह होता है कि ऑप्शन देता नहीं है, इसमें आपको सॉल्व करके बताना पड़ेगा कि इसका आंसर कितना आएगा। इसमें ऑप्शन नहीं देता है, इसको आपको सॉल्व करने की बताएगा उसमें। तो दो, चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बस आप लोग ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़िए। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या की उत्तरवर्ती संख्या लिखिए। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या की उत्तरवर्ती संख्या लिखिए। जैसा कि दोस्तों 2017 में ये बीटीसी में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। चलिए इसको हम बताते हैं कि कैसे आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कह रहा है कि तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या। दोस्तों सॉल्व में आपको लिखना है यहाँ पे कि तीन अंकों की, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या। तो दोस्तों तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है नौ सौ निन्यानवे। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है? नौ सौ निन्यानवे। अब तो तीन अंकों की बड़ी संख्या मैंने लिख दिया। कह रहा उत्तरवर्ती संख्या लिखिए, मतलब तीन अंकों की जो संख्या है उसका उत्तरवर्ती संख्या लिखिए। और दोस्तों मैं एक बात बताया था उसमें कि उत्तरवर्ती संख्या कैसे ज्ञात करते हैं। उत्तरवर्ती संख्या, अगर कोई संख्या n है, अगर n का हमें उत्तरवर्ती संख्या ज्ञात करना हो तो सिर्फ हमको करना क्या है कि n में प्लस वन कर देना, ये फार्मूला होता है। अगर n कोई नंबर है उसका उत्तरवर्ती संख्या ज्ञात करना हो, n में हम प्लस वन कर देंगे, जो आएगा वही उसका उत्तरवर्ती कहलाता है। जैसा कि देख रहे हैं नौ सौ निन्यानवे, ये मेरा नंबर है, मतलब n बराबर क्या आ गया नौ सौ निन्यानवे। तो इसी नंबर का हमें उत्तरवर्ती ज्ञात करना है। तो हमें करना यह चीज़ है कि नौ सौ निन्यानवे में सिर्फ वन प्लस कर देना है, क्योंकि n प्लस वन होता है। नौ सौ निन्यानवे तब प्लस वन करेंगे तो हमारा आ जाएगा एक हज़ार, यही मेरा क्या कहलाएगा, आंसर कहलाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक हज़ार हमारा तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्याओं का उत्तरवर्ती संख्या होती है, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं। तो उसमें ऑप्शन नहीं देगा, आपको सॉल्व करना पड़ता है उसमें। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर पहला आपको बेहद सरल तरीके से समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा, अति लघु उत्तरीय प्रश्न क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि जीरो दशमलव जीरो आठ पाँच, ये भी आपका पूछा गया है दो हज़ार सत्रह में ही बीटीसी के एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन कि जीरो दशमलव जीरो आठ पाँच को प्रतिशत में बदलिए। किसमें? प्रतिशत में, परसेंटेज में बदलिए। ठीक है दोस्तों, एक बात बता देना चाहता हूँ कि अगर कोई भिन्न है, पी बाई क्यू के रूप में भिन्न होता है, अगर प्रतिशत देख पा रहे हैं जो प्रतिशत है, प्रतिशत को अगर हमें भिन्न में कन्वर्ट करना हो, प्रतिशत दिया है, प्रतिशत को अगर मुझे भिन्न में कन्वर्ट करना हो तो हम क्या करते हैं, सौ का भाग देते हैं। प्रतिशत को अगर मान लीजिए मैं कहूँ कि पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट को आप भिन्न में कन्वर्ट कीजिए, तो आपको सिंपल करना है कि पाँच गुणे प्रतिशत का मतलब एक बटा सौ, जैसा कि आप देख रहे हैं पाँच बटा सौ, तो यहाँ जो सौ आ रहा है वो तो भाग ही दे रहे हैं ना हम लोग उस संख्या में। ठीक है, तो अगर प्रतिशत से भिन्न में चेंज करना हो तो हम सौ का भाग देते हैं, अगर किसी संख्या को प्रतिशत में बदलना है तो हम सौ का क्या करते हैं, गुणा करते हैं, ये डिफरेंट होता है। ठीक है, तो दोस्तों चलिए इतना चीज़ समझ में आ गया आप लोगों को, तो बस अब इसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि संख्या दिया है जीरो दशमलव जीरो आठ पाँच, ये मेरा एक संख्या दिया है, इसको हमें बदलना है प्रतिशत में, तो प्रतिशत में कन्वर्ट करना है तो हमें सिंपल सा इसमें सौ का मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, तो मल्टीप्लाई करने पे क्या होती है, संख्या इधर चली जाती है। जैसे कि आप दशमलव यहाँ पे है तो दो जीरो है, तो एक संख्या दो संख्या दो दशमलव यहाँ पे आ जाएगा, तब यहाँ पे आ जाएगा तो आठ दशमलव पाँच परसेंट। ठीक है, नहीं तो आप सिंपल सा यहाँ पे आप गुणा कर सकते हैं हंड्रेड का। जैसा कि जीरो से करेंगे तो एक दो तीन चार जीरो, फिर से जीरो से करेंगे तो एक दो तीन चार जीरो, एक से करेंगे तो वही संख्या प्राप्त होगी आपका। ठीक है, यहाँ से आप उन संख्याओं को लिख सकते हैं जोड़कर, इतना संख्या आ गया, तीन संख्या बाद दशमलव है, एक दो तीन, तीन संख्या बाद, जैसा कि आप देख पा रहे हैं एट पॉइंट फाइव परसेंट वहाँ से भी आया। ठीक है, या तो इस तरह गुणा कर सकते हैं या तो डायरेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर किसी संख्या को प्रतिशत में बदलना हो तो उसमें हम सौ का गुणा करते हैं, प्रतिशत को अगर भिन्न में बदलना हो तो सौ का भाग देते हैं, ये कंसेप्ट होता है इसका। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर दूसरा आपको समझ में आएगा। चलिए दोस्तों इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। चलिए दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं। आपको यहाँ पे बताना है सवाल में कि अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं। तो अपरिमेय संख्या उसे कहते हैं, आपको वहां पे लिखना पड़ेगा अपरिमेय संख्या उसे कहते हैं जो परिमेय न हो, जो परिमेय न हो, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्या कहते हैं। चलिए मैं अपरिमेय संख्याओं को डिफाइन कर देता हूँ कैसे होता है। देखिए दोस्तों, अपरिमेय संख्या जो होता है वो रूट में होता है। अपरिमेय जो संख्या होता है वो रूट में होता है, लेकिन उसका पूर्णतः वर्गमूल नहीं निकलता है। जैसा कि मैं बता रहा हूँ आपको एग्जाम्पल के तौर पे, अगर मैं वन लेता हूँ करड़ी में, और कड़ी में दो लेता हूँ, करड़ी में तीन लेता हूँ, करड़ी में चार में ले लूँ, करड़ी में पाँच ले लूँ, करड़ी में छः ले लूँ, ठीक है, इतना संख्या मैं वन से लेकर छः तक संख्या ले लिया। मान लीजिए करड़ी में सात भी ले ले रहा हूँ, करड़ी में आठ भी ले रहा हूँ और करड़ी में नौ ले रहा हूँ, ठीक है, इतनी संख्या है। इन संख्या में से हमें बताना है कि कौन सी संख्या परिमेय है और कौन सी संख्या अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो दोस्तों परिमेय संख्या जैसा कि आप लोग जानते हैं, परिमेय संख्या उसे कहते हैं जिसे हम p बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। जो q है वो मेरा जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, इसको हम बोलते हैं क्या, परिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या उसे बोलते हैं जो परिमेय ना हो और अंडर रूट में हो लेकिन पूर्णतः वर्गमूल ना निकले। जैसे अगर कड़ी में एक का मैं बात करूं तो कड़ी एक का वर्गमूल निकल सकता है, ऑफकोर्स निकल सकता है। एक को मैं लिख सकता हूँ अंडर रूट एक गुणे एक, यहाँ से मैं एक को बाहर कर लूँगा तो आपका एक आ गया, एक की बाटे में एक लिख सकता हूँ तो ये पी बाई क्यू रूप में हो गया, तो ये आपका परिमेय संख्या हो गया, हो गया। कड़ी में दो की बात करूँ, कड़ी दो का वर्गमूल कभी निकलता है, कभी नहीं निकल सकता, तो ये कड़ी दो का कड़ी दो ही रहेगा। तो जो कड़ी में दो है ये अंडर रूट में है लेकिन पूर्णतः वर्गमूल कहाँ निकल रहा है, इसका निकल ही नहीं रहा, तो ये जो है ये अपरिमेय संख्या कहलाएगी। कड़ी में तीन भी नहीं निकल पाएगा, ये भी अपरिमेय संख्या कहलाएगी। देखिए कड़ी चार की बात कर लूँ तो कड़ी चार में हम क्या लिखते हैं, कड़ी दो गुणे दो, चार का वर्गमूल क्या होता है दो, तो दो आ गया, दो का हम नीचे लिख सकते हैं एक लिख सकते हैं, दो बटे एक। तो देखिए आपका पी बाई क्यू के रूप में हो गया कि नहीं, क्यू जीरो भी नहीं है, इसलिए जो कड़ी में चार है वो मेरा परिमेय संख्या हो गया। कड़ी में पाँच भी अपरिमेय संख्या है, कड़ी में छः भी अपरिमेय संख्या है, कड़ी में सात भी इसका भी वर्गमूल नहीं निकल सकता, इसका भी वर्गमूल नहीं निकल सकता। बचा लास्ट में कड़ी में नौ, जो कड़ी में नौ आपका है, कड़ी नौ का मतलब होता है वर्गमूल तीन, तीन को हम एक लिख सकते हैं नीचे, तीन बटा एक के रूप में, ये भी आपका परिमेय संख्या हुआ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि परिमेय और अपरिमेय संख्या आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों इसी साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर। चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर चौथा यह है कि सम प्राकृतिक संख्या कहते हैं, सम प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि सम संख्या किसे कहते हैं। सम संख्या वो होता है कि जो दो से पूर्णतः क्या हो, विभाजित हो जाए, दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए उसे हम कहते हैं सम। लेकिन सम प्राकृतिक संख्या क्या होता है इसको आप समझिए। जैसा कि दोस्तों मैं एक देख पा रहा हूँ कि अगर मैं यहाँ पे आठ लिख दूँ, बारह लिख दूँ, फिर यहाँ पे मैं छः लिख दूँ, ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं कि आठ दो से कट जाएगा, बारह भी दो से कट जाएगा, छः भी दो से कट जाएगा। ये तो मेरी सम संख्या है, लेकिन यह जो सीरीज चल रही है आठ बारह छः की, ये मेरी सम प्राकृतिक संख्या नहीं है।
सम प्राकृत मतलब ये चीज होता है कि संख्या सम हो लेकिन उन दोनों के बीच का अंतर सेम हो। जैसे आठ में बारह का अंतर कितना हुआ, चार का, यहाँ पे कितने का हुआ, छः का, तो अंतर कहाँ से आपको मिल रहा है, यहाँ पे चार, यहाँ पे छः। सम संख्या है लेकिन जो सीरीज बन रही है ये सम प्राकृतिक संख्या नहीं है। सम प्राकृतिक संख्या ये चीज़ होती है कि वो संख्या सम होनी चाहिए और अंतर भी सेम होना चाहिए। जैसा कि दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, डॉट डॉट डॉट। देखिए दो से कट जाएगा, ये भी दो से कट जाएगा क्योंकि टू का ही टेबल है तो सभी संख्या टू से कट जाएंगी। लेकिन देखिए इनका अंतर भी सेम आएगा, यहाँ पे प्लस टू, प्लस टू, यहाँ से भी देखिए प्लस टू और प्लस टू, जहाँ तक भी जाएंगे देखिए प्लस टू, मतलब अंतर इसका सेम है और यह संख्या सम भी है और प्राकृतिक भी है क्योंकि अंतर सेम आ रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं सम प्राकृतिक संख्या की संख्या सम हो और अंतर भी उन सभी का सेम होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर पांचवें की ओर। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पांचवें की। क्वेश्चन नंबर पांचवा, क्वेश्चन नंबर चौथा था अभी मैं डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर पांचवा यह है कि विषम प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं। अभी मैंने जस्ट बताया कि सम प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं और यहाँ पे आ गया आपका विषम प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसको बात कर लेते हैं। विषम प्राकृतिक संख्या मतलब ये होता है, जैसे कि सम मैंने परिभाषा आपको बताया कि वो संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए, उसी तरह विषम का मतलब ये होता है कि वह संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती है वो विषम संख्या कहलाती है, जो दो दो, दो से पूर्णतः विभाजित ना हो। इसका कहने का मतलब ये चीज़ है, जैसा कि एक ले लूँ, तीन ले लूँ, पाँच ले लूँ, सात ले लूँ, नौ, ग्यारह, ये जो संख्या है ये दो से कभी पूर्णतः विभाजित नहीं हो सकती। अगर इनमें भाग देते हैं तो रिमाइंडर बचना ही बचना है। तो ये मेरी संख्या क्या कहलाएगी, विषम। और प्राकृतिक मतलब ये चाहिए होगा कि अंतर से माना चाहिए। जैसा दोस्तों देख पा रहे हैं प्लस टू, यहाँ पे प्लस टू और प्लस टू, प्लस टू और प्लस टू। ठीक है, तो ये जो संख्याएं एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह है, ये आपकी कौन सी संख्या है, विषम है। और अंतर से मिलने के कारण ये जो सीरीज बनी ये हो गई आपकी सम प्राकृतिक संख्या है, क्योंकि अंतर सेम आ रहा है और ये विषम भी संख्या है। ठीक है दोस्तों, अगर यही मैं इस तरह लिख देता हूँ, लिख देता कि एक पाँच, अगर मैं नौ लिख दूँ, इसके बाद मैं ग्यारह ले लेता हूँ। ठीक है, तो ये संख्याएं तो विषम हैं लेकिन प्राकृतिक नहीं है। देखिए अंतर कितना का रहा है, चार, यहाँ पे चार, यहाँ पे दो। ठीक है, तो ये जो सीरीज है ये विषम प्राकृतिक का नहीं है। ठीक है, और ये जो है विषम भी है और आपका प्राकृतिक भी है, तो उसी को हम बोलते हैं विषम प्राकृतिक संख्या, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको विषम प्राकृतिक और सम प्राकृतिक समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्र के यहाँ शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।